नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। थाना कोतवाली नगर एवं आबकारी टीम द्वारा संयुक्त रूप से कार्रवाई कर अवैध शराब बनाते दो अभियुक्तों को मैं अवैध असलाह सहित किया गया गिरफ्तार। रात्रि के समय मुखबिर द्वारा सूचना प्राप्त हुई। दक्ष मैरिज होम के पीछे खाली पड़े मकान में अवैध शराब बनाने का कार्य किया जा रहा है। सूचना के आधार पर प्रभारी निरीक्षक कोतवाली नगर श्री अखिलेश कुमार त्रिपाठी व आबकारी निरीक्षक श्री सचिन त्रिपाठी क्षेत्र सदर ने मैं पुलिस टीम के उक्त मकान की घेराबंदी की। पुलिस को देख एक अभियुक्त भागने में कामयाब रहा व अन्य दो अभियुक्तों को रात्रि समय लगभग डेढ़ बजे अवैध शराब बनाते हुए गिरफ्तार कर लिया गया। मौके से पुलिस ने अपमिश्रित अवैध शराब, शराब बनाने के उपक्रम, यूरिया खाद एवं अवैध असलायमय कारतूस आदि बरामद किए। गिरफ्तार दोनों अभियुक्तों ने पूछताछ करने पर बताया, अपने फरार साथी के साथ मिलकर दक्ष मैरिज होम के पीछे खाली पड़े मकान में अवैध रूप से शराब बनाने का काम करते हैं। अभियुक्तगण दूसरे प्रदेश की सस्ती शराब लाकर उसमें यूरिया एवं नशीली गोलियां मिलाकर अपमिश्रित शराब का निर्माण करते हैं तथा तैयार शराब को खाली पव्वों में भरकर उस पर मिस इंडिया ब्रांड के नकली रैपर में नकली क्यूआर कोड लगाकर आसपास के क्षेत्रों में महंगे दामों में बेचते हैं। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार सिंह का दावा, नकली शराब बनाने में सम्मिलित अन्य सदस्यों की होगी जल्द गिरफ्तारी। इस दौरान पुलिस द्वारा अट्ठानवे पव्वे क्रेजी रोमियो अंग्रेजी शराब अरुणाचल प्रदेश मार्ग, 28 पव्वे मिस इंडिया देसी शराब यूपी मार्ग, 200 प्लास्टिक खाली पव्वे, 300 ढक्कन, 15 नकली मिस इंडिया ब्रांड के रैपर, 280 नकली क्यूआर कोड, एक प्लास्टिक की बाल्टी, एक माह एक किलो यूरिया एवं नकली शराब बनाने के उपकरण, दो तमंचा, 315 बोर में दो जिंदा कारतूस बरामद किए गए। BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट। Corona वैक्सीन के ड्राई रन के बाद बीते दिवस जनपद कासगंज में कड़ी सुरक्षा के बीच वैक्सीन का पहला डोज पहुंचा। वहीं वैक्सीन की सीएचसी कासगंज में बनाए गए वैक्सीन सेंटर में रखा गया। सीएमओ कार्यालय पर प्रेस वार्ता करते हुए मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अनिल कुमार ने बताया कि जनपद में प्रथम चरण के कोविड वैक्सीनेशन के लिए corona वैक्सीन की 6630 डोज प्राप्त हो चुकी है। इसे पूर्ण सुरक्षित ढंग से कोल्ड चेन बनाते हुए रखा गया है। एक बॉयल में 10 डोज होगी। उन्होंने बताया कि कल 16 जनवरी को प्रथम चरण में जनपद में चार केंद्रों संयुक्त जिला चिकित्सालय, मामो मिशन हॉस्पिटल कासगंज तथा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सोरो एवं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गंजडुंडवारा पर चिन्हित स्वास्थ्य कर्मियों को corona वैक्सीन का टीका लगाया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रत्येक केंद्र पर आयोजित एक ही सत्र में 100 स्वास्थ्य कर्मियों को कोविड टीका लगाया जाएगा। जिन्हें टीका लगाना है उन, उनके मोबाइल पर वैक्सीनेशन हेतु मैसेज जाएगा। केंद्र पर फोटोयुक्त आईडी लेकर जाना है। उन्होंने बताया कि टीकाकरण का समय प्रातः 9 बजे से शाम 5 बजे तक रहेगा।
साथ ही केंद्र पर दो एएनएम रहेगी, एक वैक्सीन लगाएगी तथा दूसरी एएनएम कोविन ऐप पर डाटा एंट्री करेगी। टीकाकरण के बाद उस व्यक्ति को ऑब्जर्वेशन रूम में 30 मिनट तक विशेषज्ञों की निगरानी में बैठना होगा।
चार केंद्र बनाए हैं फिलहाल की जो हमारी स्ट्रेटजी है उसमें चार चार केंद्र हैं। एक क्रिश्चियन हॉस्पिटल है, एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, एक सोरो है, एक है। चार जगह कल वैक्सीनेशन हो होना और एक पॉइंट पे सौ लोगों का वैक्सीनेशन होगा।
केंद्रों पर विश्व स्वास्थ्य संगठन एवं यूनिसेफ के प्रतिनिधि भी मौजूद रहेंगे। साथ ही एम्बुलेंस भी उपलब्ध रहेगी। BCN NEWS के लिए कासगंज से फहीम अख्तर की रिपोर्ट। शुक्रवार को जिला स्तरीय बसपा मंडल कार्यालय भवन स्थित प्रांगण में राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री मायावती का पैंसठवां जन्मदिन जन कल्याणकारी दिवस के रूप में मनाया गया। कार्यक्रम में कोरोना वायरस के चलते नियमों का पालन करते हुए साथ ही साथ संपन्न हुआ। कार्यक्रम में अति गरीब, असहाय आदि को अपने सामर्थ्य के अनुसार मदद किया गया, जहां गरीबों में कंबल आदि बांटे गए। कार्यक्रम की अध्यक्षता सेक्टर प्रभारी शिवपाल ने की। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में इलाहाबाद व मिर्जापुर मंडल के मुख्य सेक्टर प्रभारी डॉक्टर अशोक कुमार गौतम रहे तथा कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि देश के सर्व समाज के करोड़ों लोगों के प्रति बीएसपी मूवमेंट की प्रमुख मायावती के पैंसठवें जन्मदिन की बधाई देते हैं। मायावती विशेष गरीब, कमजोर आदि के हित के लिए हमेशा गंभीर ईमानदारी व संघर्ष करती रहती है, जिसके मुताबिक आने वाले जिला पंचायत से लेकर जिला पंचायत सभा यूपी में अपने कब्जा जमा करके उत्तर प्रदेश में जमाया। पांचवी बार मायावती को मुख्यमंत्री बनाने का संकल्प लिया गया।
काम कर रहे हैं और सभी जाति, धर्म, मजहब के लोगों ने ये मान लिया है और ये ठान लिया है कि वास्तव में अगर कोई प्रदेश को बचा सकता है, प्रदेशवासियों का वास्तव में कोई हितैषी है तो बहुजन समाज पार्टी के नेता आदरणीय बहन जी हैं। तो आज सभी लोग बहुजन समाज पार्टी के नेता आदरणीय बहन जी के साथ खड़े हैं और निश्चित रूप से हम लोग बाईस में मजबूत मुख्यमंत्री आदरणीय बहन जी को बनाएंगे।
मैं जनता से बस यही अपील करना चाहती हूँ कि इस जन्मदिन के अवसर पर जिस हर्षोल्लास के साथ उपस्थित हुए हैं, उसी हर्षोल्लास के साथ 2022 में अपना बहुमूल्य वोट देकर बहन जी को पांचवी बार मुख्यमंत्री बनाएं। बस यही मेरी शुभकामनाएं।
BCN NEWS के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। शुक्रवार को गोवर्धन गांव अड़िंग में भारतीय किसान यूनियन भानु के तत्वावधान में अड़िंग के किसानों ने सरकार द्वारा लागू किए गए किसान बिल के विरोध में ट्रैक्टर रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं ट्रैक्टर रैली गांव से होकर मथुरा गोवर्धन मार्ग बाईपास पर पहुंची। यहां किसानों ने एकत्रित होकर किसान बिल की प्रतिपालियों को जलाकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। वहीं ट्रैक्टर रैली गांव से होकर मथुरा गोवर्धन मार्ग बाईपास पर पहुंची। यहां किसानों ने एकत्रित होकर किसान बिल की प्रतिपालियों को जलाकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। वहीं किसानों की रोड जाम करने की मंशा को पुलिस ने नाकाम कर दिया। मौके पर पहुंची इलाका पुलिस ने किसानों को समझा बुझाकर प्रदर्शन को खत्म कराया। इस दौरान भाकियू के प्रदेशाध्यक्ष रमेश सिंह सिरकवार ने कहा कि तीन कृषि कानून किसानों के हित में नहीं है और इनकी भाकियू किसी भी कीमत पर लागू नहीं होने देंगी। वहीं गांव-गांव जाकर किसानों को जागरूक किया जाएगा कि कृषि कानून के विरोध में चल रहा आंदोलन उनकी आजादी की लड़ाई है। यदि अभी भी किसान मौन रहा तो फिर कभी भी अपनी बात सरकार तक नहीं पहुंचा सकेगा। कृषि कानून किसानों को बर्बाद करने वाला है और इसे किसी भी कीमत पर नहीं माना जाएगा।
आगे की रणनीति है कि आज हमारी पंद्रह तारीख की वार्ता है। अगर आज हमारी मांगों का समाधान नहीं, हमारी मांगें जो वापस, काले कानून ये वापस नहीं हो रहे हैं, तो हमारी आगे की दिल्ली लाखों ट्रैक्टर द्वारा परेड की जाएगी।
BCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। सिकंदराबाद क्षेत्र के एक कब्रिस्तान में डेढ़ दर्जन से अधिक मृत कौवे मिलने से मचा हड़कंप। पशु चिकित्सकों की टीम ने कौवे के सैंपल लेकर भेजे आईवीआईआर बरेली। बर्ड फ्लू की आशंका के मद्देनजर लिए गए कौवों के नमूने एक साथ भारी संख्या में मृत कौवे मिलने से जिला प्रशासन की बड़ी धड़कन। एक दिन पूर्व की बताई जा रही है घटना। सिकंदराबाद से दिल्ली रोड स्थित कब्रिस्तान का मामला।
मैंने देखा, मेरे पास में एक लड़का है साबिर, यहाँ कब्रिस्तान में सफाई करता है चिश्ती साहब में। उसने बताया कि ऐसे ऐसे मेंबर साहब यहाँ पर बहुत सारे कौवे एक साथ इकट्ठा मरे हुए हैं और आप आकर देखें। जब वहाँ जाकर देखा तो कम करीब पंद्रह से बीस कौवे जो वहाँ मरे हुए थे मृत्यु हालत में, कुछ जो है वो बेहोशी की सी हालत में थे। उन्हें देखने के बाद में मैंने उनके फ़ोटो वोटो कराए और प्रशासन के लोगों को और आप लोगों को, मीडिया मीडिया के लोगों को भेजे उन फोटोओं को ताकि इसकी जांच कराई जा सके।
BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट। कासगंज जनपद में आज कोविड 19 की वैक्सीन का हुआ शुभारंभ। सीएससी एमओआईसी को लगाया गया पहला टीका। आज 100 लोगों को लगेगी वैक्सीन। सोरो सीएचसी पर कोविड 19 की वैक्सीन लगाने के लिए अस्पताल में वैक्सीन के लिए बेहतरीन इंतजाम किए गए, जिसमें आज 100 लोगों को वैक्सीन लगनी है। 100 कर्मचारियों व आशाओं की लिस्ट लगाकर उनके रजिस्ट्रेशन किए गए। पहले चरण में अस्पताल के डॉक्टर हरीश यादव सहित अस्पताल के 10 कर्मचारियों को टीका लगाया गया। टीकाकरण के बाद सभी को वोटिंग रूम में आधा घंटा बैठकर जाने की अनुमति दी गई। आज सोरो सीएचसी में 100 लोगों का टीकाकरण शाम 5 बजे तक किया जाएगा। जिले के वरिष्ठ अधिकारियों ने टीकाकरण केंद्रों का निरीक्षण किया। जनपद में 4 बूथों पर टीकाकरण चल रहा है। BCN NEWS के लिए कासगंज से फहीम अख्तर की रिपोर्ट। इंतजार की घड़ियां आखिरकार खत्म हुई। पिछले 11 महीने से वैश्विक महामारी corona से जंग लड़ रहे स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के चेहरे आज खिले हुए नजर आए।
जिले में सात स्थानों पर एक साथ 700 स्वास्थ्य कर्मचारियों को कोरोना वैक्सीन की पहली डोज दी गई। सीएमओ डॉक्टर अखिलेश मोहन और जिला अस्पताल की सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मनीषा वीज ने वैक्सीन लगवाकर सेंटर का उद्घाटन किया। लाला लाजपत राय मेडिकल कॉलेज में प्राचार्य डॉक्टर ज्ञानेंद्र कुमार को सबसे पहले वैक्सीन लगवाई गई। इस दौरान डीएम के बालाजी भी मौके पर मौजूद रहे। मावाना सीएचसी में फार्मेसी के स्वास्थ्य कर्मचारी विपिन कुमार को सबसे पहले वैक्सीन का टीका लगाया गया। इसके सिवा जिला अस्पताल के Dufferin hospital, Subharti medical college, Sardhana CHC और संतोष नर्सिंग होम में भी वैक्सीनेशन के बूथ बनाए गए थे। हर बूथ पर किसी अप्रिय स्थिति से निपटने के लिए दो एंबुलेंस भी तैनात की गई थी। वैक्सीनेशन के बाद टीका लगवाने वाले सभी व्यक्तियों को आधा घंटे तक स्वास्थ्य विभाग की टीम की निगरानी में रखा गया। हालांकि इस दौरान किसी भी सेंटर पर वैक्सीन लगवाने वाले किसी व्यक्ति को कोई दिक्कत नहीं हुई। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।